हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे चैनल पर। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी कमाल का होने वाला है। आज हमारे पास है ओप्पो का Reno 6 Pro, जो कि कमाल का फ़ोन है। आज हम इस फ़ोन के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, पिछले एक महीने में जो आप लोगों ने मेरे पे प्यार दिखाया है, जो आप लोगों ने मुझ पर भरोसा दिखाया है, कृपया उसे बनाए रखें and please like share and subscribe करना ना भूलें। दोस्तों Unboxing से पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस रेंज और वेरिएंट की। Thirty nine thousand nine hundred and ninety rupees. अगर हम वेरिएंट की बात करें, बारह जी बी एंड दो सौ छप्पन G B only single variant है। Let's start unboxing. इस बॉक्स को हम खोल लेते हैं। यहाँ पर आपको एम आर पी देखने को मिल जाता है forty six thousand nine hundred ninety rupees. ये मार्केट में दो कलर्स में अवेलेबल है, अरोरा एंड स्टेलर ब्लैक। यहाँ पर हमें मिलता है ओप्पो का सील और एक ब्लैक कलर का प्रीमियम से डब्बा। ये हमारे हाथ में फ़ोन है और हम इसको अभी क्लिक करते हैं साइड में। देखते हैं डब्बे में हमें क्या मिलता है। यहाँ हमें देखने को मिलता है super book charger, 65 watt super book charger. यहाँ पर हमें मिलता है टाइप सी चार्जिंग केबल। ये काफ़ी रेयर देखने को मिलता है हमें। और ये है टाइप सी ईयरफोन। आजकल जनरली 3.5 एम एम में ईयरफोन्स अवेलेबल होते हैं। इवन कम प्राइस रेंज के फ़ोन में आपको ईयरफोन्स देखने को नहीं मिलते। और यहाँ हमें देखने को मिलता है सिम एजेक्टर और कुछ डॉक्यूमेंटेशन और एक टीपीयू केस। अभी के लिए हम डब्बे को रखते हैं साइड में। Let's into device. See many colours reflecting. दोस्तों कहने को ये अरोरा कलर है, बट अभी हमें इसमें देखने को मिलते हैं काफ़ी सारे कलर्स। काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन है। It shows many colours which gives you premium look. Curved glass design है, AG glass back, in front gorilla glass. बात कर लेते हैं फ़ोन के कुछ एक्सटर्नल साइड के। आपको यहाँ पर पीछे देखने को मिलता है क्वाड कैमरा का सेटअप और यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में मिलता है आपको वॉल्यूम अप डाउन का बटन। यहाँ पर पावर बटन देखने को मिल जाता है। और हम लोअर पार्ट की बात करें, यहाँ पर आपको मिलता है सिंगल स्पीकर। यहाँ पर आपको मिलता है कॉमन जैक जो ऑडियो एंड चार्जिंग के लिए यूज होता है। अब हम देखते हैं इसमें, इसके अंदर आपको सिम स्लॉट्स कैसा मिलता है। क्या इसमें दो नैनो सिम कार्ड डल सकते हैं? जी हाँ, इसमें दो नैनो स्लॉट्स हैं, दो नैनो सिम कार्ड आप लगा सकते हैं। और अपर पार्ट में आपको मिलता है वॉइस कैंसिलेशन के लिए माइक। दोस्तों इसमें आपको मिलता है 7.6 एम एम का thickness. We can say it's very slimmest phone and 177 grams में डेफिनेटली इट्स लाइट वेट।
दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी परफॉर्मेंस की। इसमें आपको मिलता है MediaTek Dimensity twelve hundred N M processor and it's very interesting chipset. ये फाइव जी चिपसेट है, हाई क्वालिटी के गेम्स आप खेल सकते हैं इसमें। सिक्स एन एम की होने की वजह से काफ़ी बैटरी एफिशिएंट है। uh, साथ ही साथ बात करते हैं फाइव जी की बैंड्स की। दोस्तों इसमें 11 फाइव जी बैंड सपोर्ट करते हैं। मेरे ख्याल से जब इंडिया में फाइव जी चलेगा that will help you a lot. दोस्तों बात करते हैं इसकी ऑपरेटिंग सिस्टम की, जो कि है 11.3 which is based on Android 11, new version है। रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन आपको मिल जाता है इसमें, ये एक न्यू टेक्नोलॉजी है। आ, अपना रैम आप सेवन जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। फाइनली अगर आप सेवन जी बी तक अपना रैम एक्सपेंड करते हैं तो आपका फ़ोन बन जाता है nineteen G B and two fifty six G B. दोस्तों बात कर लेते हैं सिक्योरिटी की। इसमें आपको मिलता है under display fingerprint including face unlock. आपको यूज करके दिखाते हैं इसको। ये आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट प्रॉपर काम कर रहा है, काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं लगा रहा है। आपको दिखाते हैं फेस अनलॉक, ये भी प्रॉपर काम कर रहा है। ऑडियो चेक कर लेते हैं। ओ क्या बात है, अल्टीमेट बेस। ओके क्या बात है, bass is ultimate, quite good. By the way इसमें आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिलता है। आ, दोस्तों ईयरफोन्स में मैंने काफ़ी ऑडियो चेक किए हैं, क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। अब बात करते हैं नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी की। इसमें आपको मिलता है दोस्तों dual four G VoLTE, five point two version Bluetooth support है। एंड अगर वाईफाई की बात करें दोस्तों two point four five gigahertz का सपोर्ट करता है। जीपीएस ग्लोनास वगैरह है इसमें। साथ ही नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियोस आप एच डी या एच डी आर में देख सकते हैं। दोस्तों इसके डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। सिक्स पॉइंट फाइव एमोलेड जो कि बॉर्डरलेस स्क्रीन है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है आपको and one eighty hertz touch sampling rate, eight hundred nits के ब्राइटनेस। मैंने वीडियोज़ वगैरह काफ़ी प्ले किए, ब्राइटनेस कलर्स वगैरह अच्छे थे। मेरे हिसाब से दोस्तों डिस्प्ले को लेकर आपको कोई शिकायत नहीं मिलेगी। बात करते हैं बैटरी की। बैटरी का काफ़ी ख्याल रखा गया है। इसमें आपको मिलता है फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी, इतना स्लिम होने के बावजूद। साथ ही साथ आपको देखने को मिलता है sixty five watt super VOOC charger in the box. Around thirty to thirty five minutes में it will charge hundred percent. Battery backup is also quite good. दोस्तों बात कर लेते हैं अब कैमरा की। High quality photo shooting and post production experience. या 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा का सेटअप है। प्राइमरी ओमनी विजन है, 1.7 अपर्चर, 6.5 लेंस।
और अगर हम नेक्स्ट कैमरा की बात करें, 8 megapixel Sony I M X three fifty five ultra wide angle lens, two two megapixels macro and mono lenses. दोस्तों इसके कैमरे के अंदर बहुत सारे फीचर्स हैं, बहुत सारे कमाल के फीचर्स हैं, जैसे कि four K thirty F P S, full H D supported है, आपको स्टेबल मोड भी मिलता है, साथ ही साथ अप टू 108 मेगापिक्सल में फ़ोटोज़ लेने का आपको मौका मिलता है, एक एक्स्ट्रा एच डी मोड मिलता है। इसके अंदर आपको मिल जाता है अल्ट्रा नाइट मोड, जिससे कि आपको नाइट में काफ़ी अच्छा मौका मिलता है फ़ोटो शूट करने का। उसके साथ साथ आपको ए आई हाईलाइट वीडियो मिलता है, दिन में अच्छे से ब्राइटनेस वगैरह एडजस्ट कर पाते हैं, ऑप्टिमाइज़ कर पाते हैं। आई I mean mean, जब आप दिन में वीडियोज़ वगैरह शूट करते हैं तो कई बार लाइटिंग वगैरह का इशू रहता है, आ, इससे आप एडजस्ट कर पाते हैं। दोस्तों एक और कमाल का feature bokeh flare portrait video एक एक्सक्लूसिव फीचर है, एडवांस क्वालिटी के बुके मोड है। आ, इसके फोटोज़ एंड वीडियो काफ़ी कमाल के, काफ़ी प्रीमियम लगते हैं। इवन ये फीचर आपको सेल्फी में भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये एक अमेजिंग फीचर है जो इस फ़ोन को दूसरों से काफ़ी अलग बनाती है। ड्यूअल वीडियो मोड है, स्लो मोशन मिल जाता है। दोस्तों बात कर लेते हैं फ्रंट कैमरे की। 32 megapixel Sony I M X six one five front camera, super 1080 resolution H D supported, ultra night video mode. Night mode के आप सैंपल देख रहे हैं, नाइट मोड में वीडियो भी काफ़ी अच्छी बनी है, फोटोज भी काफ़ी अच्छे निकल कर आए हैं। बाकी जो जनरल फीचर्स वगैरह होते हैं वो आपको इस फ़ोन के अंदर मिल जाते हैं। सैंपल्स आप देख लीजिए, मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे फोटोज आते हैं, शार्पनेस है, नेचुरल लगते हैं, कलर्स एंड ब्राइटनेस अच्छे हैं, बुके के फोटोज भी काफ़ी अच्छे हैं। आप लोग देख सकते हैं सेल्फीज के सैंपल्स हैं, ओवरऑल अच्छे हैं। बात कर लेते हैं वीडियोज़ की। दोस्तों वीडियोज़ के अंदर में भी आपको कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि अच्छे स्टेबल वीडियोज़ निकल के आ सकते हैं, क्वालिटी बेटर है, ये आप देख सकते हैं। मैंने एच डी वीडियो लिया हुआ है, overall experience is quite good. बात कर लेते हैं सेल्फी वीडियोज़ की। सेल्फी वीडियोज़ देख रहे हैं आप स्क्रीन पर, ठीक ठाक हैं। दोस्तों फाइनली इस फ़ोन के बारे में मैं इतना कहूँगा, ओवरऑल एक्सपीरियंस अच्छा था, कुछ यूनिक फीचर्स देखने को मिले हमें, and again it's a premium quality phone. दोस्तों वीडियो एंड करने से पहले मैं इतना ही कहना चाहूँगा, आप इस फ़ोन को ख़रीदने का मन बना चुके हैं या आप इसको ख़रीदने जा रहे हैं तो दोस्तों इसका जो डिस्प्ले है ये कर्व है and my suggestion is it's very expensive. आपको इस फ़ोन को संभाल कर चलाना है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay home, stay safe.